दोस्तों गुडल के प्लांट में बंपर फ्लावरिंग के लिए इतनी सारी बट्स कलियां जो बन रही ही आज मैं आपके साथ सेयर करेंगे बहुत ही जबरदस्त का लिकुड फिटिलाइजर जिससे कि हमारे प्लांट में कलियां ही कलियां आएंगी और फूली फूल खिलेंग हीविसकस में बहुत सारे क्वेश्टर आ रहे ही दोस्तों के साथ साथ कुछ हमाई केर भी करनी पड़ती है कुछ बातों का ध्यान देना पड़ता है हीविसकस प्लांट में फ्लावरिंग आरी देखिए आज कल बरसात का सीजन है वारिस कापी हो रही है अगर आपकी यहां नेट्रोजन वाले फटिलाजर को कम डाला करिए क्योंकि हमारे प्लांट की अपने आपी ग्रोथ भी बारिस के वैसे हो रही है दूसरा हमें क्या ध्यान देना है दोस्तों प्लांट के लिए कि हमारे फ्लावरिंग अच्छे आए बड़े आए चाहे फल फुल सब्जिया हो अच्छे आए बड़े आए फटे नहीं सड़े नहीं दोस्तों बारिस की वैसे हमारे प्लांट का हमारे पॉटों का पानी जो भेता है काफी न्यूट्रिसन इससे चले आता है जिससे की हमारे प्लांट में जो है नैट्रोजन की मात्रा तो काफी हो जाती है लेकिन हमारे प फूल नहीं खिलते हैं फ़ल नहीं खिलते हैं फ़ल बड़े नहीं होते हैं तो इस समय आप अपने प्लांट में कैल्सियम भी जरूर डालेगा कैल्सियम की और्गनिक स्रोथ मैंने काफी बता रखें कुछ दिन पहले ही मैंने वीडियो सेयर करी है चूना जो हम चूना लगात सकते हैं और वी चूनी की कई चीजे हैं आप वीडियो देखेंगा तो वह अपने प्लांट में इस वक्त जरूर डाले सवाल यह उड़ता है कि कुछ ब्लोग को लें कि आजका बारिस हो रही कुछ करें डाले कुछ करें नहीं डाले दोस्तों यह नहीं है यह हमारे फ्लाव पानी जसमें आप देतो पानी की जगों अगर आप लुकिट बनाएं आप तो वह दे सकते हो लेकिन यह ध्यान देना कि बारिज भी हो रही और पाप फट्लाजर डाल दरो तो वह तो पह जाएगा वह बेकार हो जाएगा इसलिए कहते हैं कि परसाब में पाप फट्लाजर दानला चाहिए बागी कोसिस यह करना कि हमें ड्राइख जोसे कि बर्मी कंपोस्ट अपर की खाते यह चीज़ अपनी प्लांट में देना ही पड़ेगा फ्लावर अच्छे नियुक्त प्लांट जो हैं सूखने लगेगा या फ्लावर नहीं हो तीसरी जी जो है प्लांट सब्सक्राइब करते हैं अब बात करते हैं इसकी दोस्तों देखे मैंने इसकी गुडाई में कर चुकी अपने प्लांट की गुडाई करते रहना है जिसे की एरेशन हमारे रूप में यहां पौदू की जड़ों में हवा जाए ऑक्सिजन जाए और कि धिली हो अगर ज्यान देना है गुड़ल के प्लांट में इस समय किसी में भी जो है कि पानी नियुक ना चीए वो किसी भी प्लांट के लिए अगर वारिस वरी किसमा आपके पौड में पानी लगाता रूप रहा है तो आपकी जो हमारी रूट में फंगस लजाता है पर इस तरह की से गुड़ाई भी करते रहना है तो मैंने इसमें गुड़ाई आगे कर ली है पल पलांट की में काफी गुड़ाई मैं गुड़ाई कर ली है धूप आई हुई धी जुस्ते के ज़रा सी मिट्टी हमारी सोलराइज भी हो जाए तो पॉंदू को अच्छा है इस के साफ लेके आई हुँ यह वूड़ा एस दोस्तों यह कॉड़ा एस लखडी रात के यह बहुत काम की चीज़ इसमें पोटेशिम भर्पूर मातरा में होता है आयरन भी होता है सलपा ठासपरस भी होता है जो कि हमारे प्लांट में फूल लाने में पुसायक होता है और इस स प्लांट में जो है डाल दूंगी ठीक है यह दोस्तों आपको और प्रताना जाती हूं आप लोगों को कि अभी सिंगल पेटल के गुडल होते हैं यह अभी यही फ्लावरिंग करते हैं इसलिदी को 就 करते हैं आपहिंट पुरा विंटर में उदर्फ्लावरिंग करता है आप हमें जो है यह बर्मी कंपोस्ट अपने अपने ये बहुत अच्छा सब्सक्कराई Coping स्मिट्टी को मिला देंगे अच्छी तरीक से अपने पॉर्ट में गुड़ाई कर रखिए पूरी इस तरीक से और दोस्तों जिन प्लांट में भी फ्लावरिंग नहीं हो रही यह बहुत अच्छा समय है इसमें आपनी प्लांट की जो है हाट कटिंग कर सकते हैं जिन जिन कापी हो रही है अभी कापी बने हुई लेकिन बाद हमें इसकी भी कटिंग कर दोंगी पॉर्ट छोटा है और फ्लावर जो है प्लांट जो है बहुत बड़ा हो गया अच्छी गुरोथ प्लांट में मेरी कल ली है तो इस तरीके से तो चलिए अम मैं आपके लिए बताती उसको हम कौन-कौन सी चीज है जिससे जड़ू का विकास होगा फंगस मारे प्लांट पर नहीं लगेगा और फुलू का विकास होगा तो इसमें अगर हम लुकिट फटलाजर जो और्गनिक घर में बता बना रही हूँ सबसे पहले ये चीज है ये चीज क्या है ये चीज द स्लिकोप ये चीज होता है येकम करते हैं ये मारे हिसने की भाध प्लांट के लिए प्यास के चल्कू का चाहें र출का के छिल को थीए और अधि भीगो दे या फिर आप बॉइल कभी करते हैं उनको आप रखने ये प्यास के चल्कू को हम सुक सुका लाद आपके परॉड़ बना लें पॉडर बना के डालने और कमपोस्ट भी हम तैयार करते हैं तो इस तरीके से मैंने इतना यह हमारा प्याज के यह छिलकू का जो भीगोए हुआ है दो दिन भीगोगे रखा था मैंने बॉइल किया था कल बॉइल के थे कल से रखे हुए था तो यह लुकिट बन गया लुए थे कम लहें धर घाथ के दाल भींग बनेंगी जाता है हमारे निकल जाता है उध कर दो पानी डाले ही उसको हम अपने डाल सकते हैं येOoh इस तरीके स ये ये ट्यार है तो इसको भी हम अब इसीए मिला जाते हैं में एक सांहद उसको मिलाकर बना देल है कि इसमें ही मैं मिला के मिला दिया है इसको अब दोस्तों सबसे जरूरी चीज एक है यह हमारे प्लांट के न्यूट्रिशन हो गया है हमारे जणु के भीकास के लिए फास्पॉरस हो गया है सलपर हो गया है और एक चीज बहुत इंपोर्टन चीज है वह आपके साहर करते हूं चलो वह देखें तो यह दे तो एसे का प्रहपटिस होती उनस्टि नहीं होती इस तरीके इसको तैयार करते हैं और यूज करते हैं इसको और फंगस क awareness कर लोगे पर अटे को बहुत अच्छा इसOR名 क Mick नहीं करता है अइसको अब वर बनने लाँता है देश्ध आइस प्लांट कोई समस्या भी लाँ progress अपने प्लांट में इसको कूट लिया है और इसको निकाल लेती हूं दौंगे में इस तरीके से चली अब इसमें हम लुकिट मिलाएंगे तो यह देखें आम में इसमें जड़ा पानी मिला लेती हूं इस तरह से पानी मिलाके और थोड़ाएंड गघोवल लएंगे इसको 20-4 मिनट ऎसी रख देते हैं घोल के फिर हम दिखाते हैं अागे को इसको में छोड़े हूए पांस मिनट हो गए है यह देखें पांस मिनट बाद ही इस तरीके का हो गया है बिल्कुल इस में जो तक्तों हो निकल चुकूए हैं ये देखिए फूरा घुल के है अब हम इसको चान लेते हैं तो अब मैं इसमें उन を प्याच के छिलकों का रस बिला है और दाल के पानी मिला रख़ा है और उसी में हम ऐलोबेडा को मिला देंगे ये देखिए यह देखें इस तरीके से मिला दिया है अब देखो अब देखिए यह हमारा बहुती सांदार लुकुट तैयार हो चुका है इसमें द्यूस्तोर दाल के पानी में कोई पानी मिलाने की जोरत नहीं थी और अलोवेरा कभी जितना बनाया था वो सफिसेंट था प्याज का जो हमने लुकिट बनाया था वो देखें वो मेरा एक किलो एक लिटर से कम पानी था उसमाँ इतना पानी मिल चुका है क्योंकि प्याज का लुकुट गड़ा होता हुथ में थोड़ा से पानी जरूर मिला लेना चाहिए तो यह कापी पानी हो चुका है अब हम इसक कशिपरे करेंके हमारी इसप्रेश बोटल मेंना कोई चीज ना लगे तो यह इसकर एपानी मिलेगा और इसका प्लांट पर यह और चलिए पहले हम इसको अपने पलांट के अप्लाइब करके मिन सब्सक्राइब आपको आपको यहितना हमें रुकुट डाल देंगे तोड़ पूरा इसको डाल देंगे तो दोस्तों यह हमने की स्प्रे बोटल ले लिया है और इसमें हम इस लिकुट को डाल देंगे यह देखें कि और अब हम इस तरी के से अपने प्रांट में इस प्रेज करएंगे तो क्या साया हimore City हम सब्सक्राणर करें है न, इस तरह किसे तो ये सारे प्लांट में मैं कर दूंगी यहां देखें धर भी एक यहां भी दिखां कितना सुन्दर मेरा रानी कलर का मिनेचर जो है गुढल खिला हुआ है काफी फ्लावरिंग इनमें होती रहती है यह देखें रोज 20 सारी कलियों से भरा पड़ा है यह देखें और यह और्गनिक चीजे में डालती रख्यों प्लांट हल्दी होते ही और इंसेक्ट वगरा ही मेरे नहीं लगते काफी इंसेक्टिसाइट की वीडियो मेरे चैनल पर है अगर आपको द्यावनी है देखनी है तो आप प्लीज मेरे चैनल पर विजिट कीजिएगा तो यह थी मेरी आज की वीडियो गुढल के प्लांट के बारे में सारी के स्किट से और गुढल के प्लांट को दूप में बिल्कुल रखेगा अगर फूप कम होगी तो सब्सक्राइब करना और मुझे चैनल वीडियो को लाइक करना मेरे चैनल पर पहली पार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बगल में जो बैल है उसको जरूड दबाना मिलती हूं आगे नहीं वीडियो में और आपको छुची पूछँए तो मिलोंगे अपता के लिए बाई बाई हैपी गार्डिन टेक लिए